जय हिंद दोस्तों, Hahnemann Homoeo Hall में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्यम कश्यप BHMS और आज मैं बात करने जा रहा हूं कैमोमिला homeopathic medicine के बारे में कि कब कब इसका यूज़ किया जाता है और कैसे इस मेडिसिन को लेना है। तो देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। कैमोमिला homeopathic medicine का यूज़ तब जो इसके लक्षण हैं यानी कि मेंटल सिम्टम्स जो हैं, माइंड के लक्षण जो इसके हैं, वो इस मेडिसिन के चीफ गाइडिंग सिम्टम हैं। और साथ ही साथ बच्चों के रोगों में इसका बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ किया जाता है। जब बच्चे जो हैं बहुत ही ज़्यादा इरिटेबल यानी कि चिड़चिड़े होते हैं, बेचैन होते हैं और उनके पेट में दर्द बना रहता है। अब इसके स्टमक यानी कि आमाशय के लक्षणों की तरफ बढ़ें तो उसमें देखने को मिलेगा कि पेशेंट को बहुत ही ज़्यादा डकारें आती हैं, यानी कि पेशेंट बहुत ही ज़्यादा गैस पास करता रहता है और खाना खाने के बाद या फिर कुछ भी पीने के बाद पेशेंट को जो है बहुत ही ज़्यादा पसीना आ जाता है। और पेशेंट की पॉटी अगर देखेंगे तो बहुत ही पतला स्टूल होगा और बहुत ही डायरिया वाली कंडीशन पेशेंट में मिलेगी, बहुत ही ज़्यादा उसमें से बदबू भी आएगी, म्यूकस भी थोड़ा बहुत उसमें मिल सकता है और हरे रंग का वाटरी स्टूल जो है पेशेंट करता है। कैमोमिला का जो पेशेंट होता है वो सेंसिटिव होता है, बहुत ही ज़्यादा प्यास उसे बहुत ही ज़्यादा लगती है, पेन मिलता है बॉडी में और उसके साथ नंबनेस मिलती है, यानी कि त्वचा पर जैसे कि सुन्नपन बहुत ही ज़्यादा मिलता है पेन के साथ साथ। अब इसके माइंड की तरफ बढ़ें यानी कि मेंटल सिम्टम की तरफ बढ़ें तो बच्चा अगर है कोई, तो बच्चे को अगर आप कोई खिलौना ला कर देंगे, पहले वो कहेगा कि खिलौना ला कर दीजिए और फिर अगर वो उस खिलौने को मना कर देता है तो ये कैमोमिला का माइंड है, यानी कि पहले तो कोई भी चीज़ मंगाता है जो बच्चा होता है और फिर उसको मना कर देता है कि ये मुझे नहीं चाहिए। बच्चा जो है वो रोता रहता है और जब ही चुप होता है जब उसको गोद में ले जा कर के इधर उधर टहलाया जाता है। और कभी भी अगर गुस्से की वजह से जो है लक्षण आ रहे हैं या फिर कोई कंप्लेंट आ रही है एंगर की वजह से यानी कि गुस्से की वजह से, तो वो भी कैमोमिला के लक्षणों में से एक है, तब भी कैमोमिला का यूज़ किया जाता है। कैमोमिला का पेशेंट इरिटेबल होता है, सेंसिटिव होता है, बेचैन होता है बहुत ज़्यादा और पेन के साथ उसमें नंबनेस मिलती है। तो इस तरीके के कैमोमिला homeopathic medicine के लक्षण हैं। हाँ, और साथ साथ अगर कॉफ़ी अगर किसी ने पी ली है या फिर कोई नारकोटिक ले लिया है, कॉफ़ी पीने के बाद अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा बीमारी या फिर डिजीज़ आ रहा है या फिर कोई बीमारी वाले लक्षण आ रहे हैं, एब्यूज़ ऑफ कॉफ़ी जिसे हम बोलते हैं, तब भी कैमोमिला का यूज़ किया जाता है। अब इसकी डोजेज़ के बारे में बात करें तो 30 पोटेंसी में कैमोमिला का यूज़ किया जा सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कोई भी क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में। धन्यवाद।